नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको माचले में मैं आमेरी सिर आज के इस पीडियों बात करने वाले हैं बिहार बोर्ड मैट्रिक इंटर परिक्षा 2023 के बारे में दोस्तों 2023 में जो आप लोग का मैट्रिक इंटर का परिक्षा होने बाला है उसको लेकर अभी बिहार बोड के तरब से एक महतपुर्ण सूचना आप लोग का जारी किया गया है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप लोग का जो dummy registration card है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है मेट्रिक और इंटर दोनों के लिए लेकिन बहुत सारे ऐसे चातर हैं जिनका के आप लोग का जारी किया गया है कि अगर आप लोग का जो dummy registration का डाउनलोड नहीं हुआ है तो हो सकता है कि आप लोग का जो registration है वो यहाँ पे complete नहीं हुआ है किसी भी कारण से आप लोग का registration है वो यहाँ पे नहीं हो पाया है तो उसके लिए बिहर बोड ने जोई दुबारा आप लोग का registration है हाँ पे शुरू कर दिया है कब से कब तक आप लोग अपना registration करबा सकते हैं और कितना पैसा आप लोगों को लगने बाला है वो भी मैं आप लोगों को आप बताने बाला हूँ तो वीडियो को पूरा लाक्स तक कर देखते रही है उसे पिलेगर आपने माचल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो तो जैसा आप लोगों को जानकारी मिल सके चले शुरू करते हैं आज का वीडियो तो जैसा आप लोगों को देखते हैं दोस्तों मेरे पास सबसे पहले यहाँ पे एक notification पड़ा हुआ यह नोटिस आज़ी आप लोगों का भàiहार गुर्क तबस्से आपर जारी किया गया यहाँ पे आप देख लिजे बताया गया कि भीहार भी जैले परिक्षा समीत्पि पटना यहाँ पे आप लोगों का दोस्तों यह जो है तक भड़े जाने एवम सुल्क, बिलम सुल्क के साथ जमा करने के संबंद में आवस्सक सूचना है यानि दोस्तों मान लीजे कि आप लोग यहां पर जो अपना dummy registration काड डाउनलोड कर रहे हैं इसका मतलब है कि आपनों का जो registration है वो नहीं हो पाया है किसी भी कारण से हो सकता है कुछ detail गलत होगा या फिर किसी भी कारण से registration नहीं हुआ है तो ऐसे में आठ आठ 2022 यानि कि आज से लेके 14 आठ 2022 तक जो है आप अपना यहां पर जो registration है उसको करवा सकते हैं और आप registration करवाईएगा तो तुरंत ही आपनों का डमी registration कार्ड है वो भी जारी कर दिया जाएगा यहां पर आपनों का जनकाई दियागा दूस्तों कि बार्सिक मार्जमी परिश्चा 2023 सत्र 2022 में सम्मिलित होने के लिए बिद्यालेओं में बिद्यभत नौबी कच्छा में नामंकित अध्यांतरत नियमित एवं स्वतंतर कोटी के चाठ चातरा का पंजियन अनुमती आभिदन बिद्याले परदान के द्वारा ओनलाइन समीती की बेब साइट यहां पर भरने एवं सुल्क जमा करने हेतु आंति जैसा हुआ है कि वो अपना इआप रजिषट्रेशन के लिए असकुल में दे चुके हैं लेकिन उनका रजिषट्रेशन अपर नहीं हुआ है किसी भी क cómoशन से जो अब न ही एक तो फो जो dalए रजिषट्रेर्सन करवा सकते हैं यहां पर आप नोगका बता की जोस्तों कि पंजियन अनुमती आविदन भड़े जाने से बंची चाथ चात्रा के हीत को ध्यान में रखते हुए पंजियन अनुमती आविदन भड़े जाने ये वमसुल के साथ जमा करने हैं तो दिनांक 8-8-222 से 14-8-222 तक अंतिम रूप से तिथी निधायित की जाती है यानि ये जो ह अपनों का लास्ट डेट है इसके बाद आपनों का जो आगे डेट नहीं बढ़ेगा इस बात का आपनों को आप ध्यान रखना है उपाद यहां पर आपनों को बतागा है जिस तिति को ऑनलाइन पंजियन अनुमती आविदन भड़ा जाएगा उसी दिन कुछ समय के बाद समय की बेपसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है यहां पर आपनों का बताया है कि आप लोग को ऑनलाइन जो अपना यहां पर रेइश्टेसन करबाना होगा वह о आशकूल के माध्यम से ही होगा है यहांनि कि आपके हेड़ मास्टर होंगे वहीं आप लोग का भी यही रहने बाला है दोस्तों, इंटर में भी आपनों को अस्कूल के माध्यम से ही रेइश्रेशन करबाना होगा नीचे आपनों का सूल्क बताएगा कि कितना पैसा आपनों को लगने बाला है कुछ इस तरीके से नोटिस जारी किया गया, इसमें भी डेट आपनों का स्यम रहने बाला है 14.08.2022 तक आप इंटर का भी भर सकते हैं और यहां पे भी आपनों का जांकार दिया गया, आप यहां पे देख लिजे कि आपनों का बताएगा लेकिन अभी बिलम सुर्क यानि कि आपनों का लेट फाइन लगेगा और 635 रुपे आपनों का लगने बाला है अगर आप यहां पे शोताना कोटी के छात्रे यानि कि अगर आप रेगुलर बाले नहीं है और अगर आप रेगुलर बाले चातर नहीं है तो 1535 रुपे आप लों को आप देना होगा तो इस तरीके से आपनों का डेट यहां पे निधारित किया गया है 14 तारीक तक आपना रेजिस्टरेशन करवा सकते हैं और बहुत साथ चातर नहीं पे रेजिस्टरेशन रद हुआ था तो इस बात का भी आपनों को ध्यान रखना है आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंदा होगा अगर यह वीडियो पसंदा है तो लाइक चेस ब्लोग को सब्सक्राइब को जमाई चैनल को मिलते नेक्स मों तक के लिए धन्यवाद